Hello guys this Ashish Mishra के with my channel yours Medicos Library so guys इसमें हम सर्जरी के नए टॉपिक में आते हैं, जिसका नाम है बर्न और इस वीडियो में हम थोड़ा इंट्रोडक्शन देखेंगे, कितना एरिया डैमेज हुआ है, कैसे डैमेज हुआ है, कितना पार्ट आता है उस डैमेज पोर्शन में, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ये एक तरीके का इंट्रो पार्ट है। So let's begin guys burn burn का मतलब ये एक तरीके का कंबशन भी बोल सकते हैं। इसमें क्या होता है गाइस कि जो टिश्यू होता है वो हमारा डैमेज हो जाता है। अब वो टिश्यू जो डैमेज हुआ है उसके कुछ कारण हैं, कुछ कॉजेज़ हैं, वो हम देखते हैं। मेनली चार टाइप के कॉजेज़ होते हैं। वो होता है थर्मल, केमिकल, रेडिएशन और इलेक्ट्रिकल। जो थर्मल डैमेज होता है वो मेनली फिफ्टी परसेंट होता है और ये डैमेज मेनली डिपेंड होता है कि कितना पोर्शन आपका उस डैमेज के सेक्शन में आया है। जैसे कि जो टेम्परेचर होता है वो टेम्परेचर कितना आपके एरिया में, कितना आपके एक्सपोजर में आया हुआ है, कितना टेम्परेचर है, कितना डिग्री सेल्सियस है, उस पर डिपेंड होता है। दूसरा आता है केमिकल। ये एक तरीके का पाँच से सात परसेंट के पोर्शन में आता है डैमेज के, जो बर्न डैमेज होता है। और इसमें आप ये देख सकते हैं कि मेनली ये ड्यू टू दी एसिड और अल्कली के कारण होता है। तीसरा होता है रेडिएशन। ये एक तरीके का अल्ट्रावायलेट रेडिएशन हो सकता है जो हमारे स्किन को डैमेज कर सकता है और म्यूटेशन कॉज कर सकता है और एक तरीके को हमारे स्किन को पोजिशन को जला सकता है। So we can call them as a sunburn two. तीसरा चौथा होता है वो होता है इलेक्ट्रिकल। सो इलेक्ट्रिकल में क्या होता है गाइस कि जो ये पोर्शन आता है करीब करीब तीन परसेंट। सो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कॉज करता है बर्न के लिए। अब आते हैं उसकी क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन डिपेंड होता है लोकलाइजेशन के बेसिस पर। अब मेनली होता है कि कौन से पार्ट पर ये चीज़ें हुई हैं, कौन सा पार्ट बर्न के अंदर आता है, कौन सा पार्ट अफेक्टेड रहता है। जैसे पहला है एक्टिव पार्ट, मेनली हमारा लिम्स हो गए हैं वो एक्टिव पार्ट होते हैं। फिक्स पार्ट होता है हमारा ट्रंक होता है, लेटर ऑन फेस आता है, स्काल्प, फिर अपर पैसेज एंड क्रॉचेस, ये सब चीज़ें आती हैं लोकलाइजेशन के बेसिस पर। अब आता है on the basis of depth of the lesion, कितना डेप्थ तक वो बर्न हुआ है, इंजरी हुई है, डैमेज हुआ है। इसमें दो आते हैं मेनली, सुपरफिशियल और डीप। सुपरफिशियल में कुछ तीन चीज़ें आती हैं, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री ए डिग्री। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं गाइस। पहला होता है वन डिग्री। वन डिग्री में क्या होता है कि कुछ चेंजेस आते हैं हमारे स्किन पर, वो होते हैं हाइपरेमिक चेंजेस आते हैं, पूरा रेड हो जाता है। दूसरा आता है नेक्रोसिस, वो जो एपिडर्मिस पोर्शन होता है उसमें पूरा नेक्रोसिस आता है, सड़न आ जाता है, पूरा सड़ जाता है वो एक तरीके का, और उसमें because of the serious blister form होने लगते हैं। Later on three A degree में क्या होता है कि सुपरफिशियल नेक्रोसिस आने लगता है टू दी जर्मिनल लेयर तक ऑफ द एपिडर्मिस. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
अब आते हैं डीप में। जो डीप वाले पोजीशन में आता है, इसमें दो चीज़ें आती हैं, थ्री बी डिग्री और फोर डिग्री। जो थ्री बी डिग्री होती है वो necrosis of all layer of the dermis, जो डर्मिस है उसके पूरे लेयर को, पूरे लेयर में नेक्रोसिस हो जाता है। मेनली इसमें आता है हेयर फॉलिकल, स्वेट और सेबेशियस ग्लैंड भी। अब आते हैं फोर्थ डिग्री में। फोर्थ डिग्री में मेनली आप देख सकते हैं जो नेक्रोसिस होता है वो पूरे स्किन का हो जाता है। उसमें सबक्यूटेनियस टिश्यू आ जाता है, मसल आता है, टेंडन, बोन, ये सब चीज़ें आ जाती हैं इस पोजीशन में फोर्थ डिग्री में। तो आप देख सकते हैं सुपरफिशियल और डीप के में बताया गया है on the basis of the lesion. अब आता है सुपरफिशियल बर्न। सुपरफिशियल बर्न में आप देख सकते हैं कि जो वाटर बॉयल होता है, जो बॉइलिंग वाटर के कारण जो बर्न होता है, वो आप देख सकते हैं कि डायग्राम में पूरे चेस्ट के पोर्शन पर पूरा रेडनेस, हाइपरीमिया आ चुका है। मेनली एब्डोमेन, चेस्ट और लेफ्ट आर्म पर आप देख सकते हैं। ये मेनली वन डिग्री का होता है। और आप नीचे वाले इमेज में देख सकते हैं कि जो बॉइलिंग वाटर के कारण जो बर्न हुआ है वो राइट हैंड में आप देख सकते हैं, और ये टू ए और थ्री ए डिग्री का होता है बर्न। अब आते हैं डीप बर्न में। डीप बर्न में आप देख सकते हैं कि ये एक तरीके का फ्लेम बर्न होता है, मेनली लेफ्ट आर्म में होता है, और ये थ्री ए और थ्री बी डिग्री का होता है। और जो उसके नीचे है वो आप देख सकते हैं ये एक इलेक्ट्रिकल बर्न होता है जो राइट हैंड में है, और ये थ्री फोर डिग्री का होता है। तो आप देख सकते हैं इसमें हम ये बताते हैं कि कौन सा एरिया कितना अफेक्ट हुआ है और कैसे उसमें हम आइडेंटिफाई करते हैं कि कितना परसेंट ऑफ बर्न हुआ है उस पार्ट में। इसमें पहला मेथड आता है वेलेस मेथड। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही वाइडली यूज़ होने वाला मेथड है, इसीलिए इसको दूसरा नाम बोलते हैं सिंप्लिसिटी, और ये बहुत सिंपल है। और इसका दूसरा नाम है रूल ऑफ नाइन्स। आप देख सकते हैं डायग्राम में कि जो हेड पोजीशन है वो नाइन परसेंट है, हाथ है वो नाइन परसेंट है, दोनों नाइन नाइन रिस्पेक्टिवली, और जो लेग है वो एटीन एटीन परसेंट रिस्पेक्टिवली है। और जो अपर चेस्ट होता है वो एटीन डिग्री और जो एब्डोमेन पोर्शन है वो एटीन डिग्री और क्रॉचेस एरिया वन परसेंट। तो आप देख सकते हैं कि पूरे बॉडी को परसेंट वाइज बताया है कि कौन सा कौन सा पोजीशन कितने रेंज में आता है, और अगर उस पोजीशन में डैमेज होता है तो हम इजीली कैलकुलेट कर पाते हैं और इजीली बता पाते हैं कि कितना परसेंट आपका बॉडी पार्ट कितना परसेंट डैमेज हो चुका है ड्यू टू द बर्न. आता है ग्लूमोज मेथड। इस मेथड में ये बताया गया है, ये एक तरीके का पाल्म रूल होता है। हम हाथों को देख के बता सकते हैं कि कंपेयर कर सकते हैं जो अपर और बैक साइड होता है, फ्रंट और बैक साइड होता है हाथ का, उसके बेसिस पर हम बता सकते हैं कि कितना परसेंट जो विक्टिम है उसका हाथ कितना परसेंट डैमेज हो चुका है, और वो हम कंपेयर करते हैं equal to one percent of the entire surface of the body. तो इसके हिसाब से हम कंपेयर करते हैं और उसके हिसाब से हम बताते हैं कि विक्टिम का कितना परसेंट डैमेज हो चुका है।
इस मेथड में हम सिंपल सा फाइंड कर सकते हैं जो पोर्शन जला हुआ है, जितना एरिया जला हुआ है उस एरिया में हम ये कर सकते हैं कि जो शीट होता है उसको कट करके उस एरिया में हम लगा देंगे और उसमें आइडेंटिफाई कर पाएंगे, कैलकुलेट कर पाएंगे कि कितना एरिया डैमेज है। ये एक तरीके का सिंपल मेथड है। स्किम मेथड, इसमें आप ये देख सकते हैं कि ये एक तरीके का डायग्राम है, आप देख सकते हैं फ्रंट और बैक डायग्राम है बॉडी के सरफेस का, और इसके बेसिस पर हम ये बता सकते हैं कि कितना पोर्शन, कितना डेप्थ डैमेज हुआ है, और ये हम डिटरमाइन कर सकते हैं because on the basis of the different colour और शेडिंग के हिसाब से। जैसे वन डिग्री हुआ तो येलो कलर, टू डिग्री हुआ तो रेड कलर, थ्री डिग्री हुआ तो ब्लू कलर, फोर डिग्री हुआ तो ब्लैक कलर, एंड जो ग्राफ्ट होता है वो ग्रीन कलर के बेसिस पर हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब आता है कि जो कुछ मेथड्स होते हैं वो भी हमें हेल्प करते हैं डिटरमाइन करने के लिए कि कितना डेप्थ लेजन हुआ है ड्यू टू दी बर्न। पहला होता है प्रेशर मेथड, फिर होता है टेट्रासाइक्लिन फ्लोरेसेंस मेथड, फिर होता है मेथड ऑफ थर्मोमेट्री, फिर होता है कि जो पेन सेंसिटिविटी है उसको हम डिटरमाइन कर सकते हैं, उसके बाद होता है एप्लीकेशन ऑफ डाइस, और लास्ट होता है एंजाइम मेथड। ये कुछ मेथड्स होते हैं जो हमें आइडेंटिफाई करते हैं, जो हमें हेल्प करते हैं जो लेजन जितना डैमेज हुआ है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए। So thank you so much guys for your attention, and if you get any benefit from this so please hit the like button, subscribe my channel. Thank you so much guys.